जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? ओके, जब भी हम स्मार्टफोन ब्रांड्स के नाम लेते हैं तो आपके मन में सबसे पहले क्या आता है? Apple, Samsung, Oppo, Vivo, Xiaomi, Realme, OnePlus, Motorola, Google Pixel, Huawei, Honor, लेकिन अभी वो तो आप यहाँ नहीं बाय करते। और इन्हीं के ऊपर मोस्टली वीडियोस मिलेंगे, इन्हीं के ऊपर मोस्टली आर्टिकल्स मिलते हैं, इन्हीं के ऊपर मोस्टली आप बड़े बड़े बैनर देखोगे, टीवी में मोस्टली एड इनके देखोगे, मतलब हर जगह यही देखोगे। तो जाहिर सी बात है ये लोग अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं, बड़े ब्रांड्स हैं, अलग अलग लेवल पे डेफिनेटली, जिनका मैंने नाम लिया। लेकिन इन्हीं ब्रांड के बीच में तीन नाम मैं आपको बताऊंगा जो बहुत अलग तरीके से काम कर रहे हैं। हालांकि बहुत अलग नहीं है, वो भी बताता हूं क्यों। आपने नाम सुना होगा Infinix स्मार्टफोन का, जो कि मोस्टली बजट स्मार्टफोन को टारगेट करते हैं, अप टू 10,000, 12,000 आते हैं। हालांकि इससे ऊपर के भी फोन है। और इसको आपने ऑनलाइन देखा होगा, ऑनलाइन वीडियोस भी मिल जाएंगी इनकी, और आपने इसको ऑफलाइन भी देखा होगा। उसके बाद सेकंड ब्रांड है Tecno. Tecno की वीडियो भी आपने इधर उधर देखी होंगी। Tecno के फोन भी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे और ऑफलाइन मिल जाते हैं। इसी बीच एक और ब्रांड आता है जिसका नाम है आईटेल। आईटेल के फोन ऑनलाइन Amazon फ्लिपकार्ट पे तो आजकल कुछ भी मिल सकता है। जो इंडिया में फोन नहीं लॉन्च होते सेलर वो भी मैनेज करके बेचने लग जाते हैं। तो इसी तरीके से आईटेल कोई ऑनलाइन ब्रांड नहीं है, ये प्रॉपरली ऑफलाइन में मिलता है। इनफैक्ट मैंने इनके फोन बाय किए हुए हैं, और सिर्फ बाय नहीं किया है, मैंने शॉप वालों से बात किया है कि कहाँ बिकते हैं, कौन इसको लेता है, क्या तरीका है, कैसे कंज्यूमर को टारगेट करता है, क्या रेट है। इनफैक्ट उनको थोड़ा थोड़ा टेस्ट भी करके देखा है, क्या क्वालिटी मिलती है, क्या दिया जाता है इनके अंदर, सब कुछ। ऐसा हो सकता है कि आप में से सभी के सभी लोग आईटेल के बारे में ना जानते हो, लेकिन Tecno Infinix जरूर जानते होंगे। लेकिन क्या आपको पता है ये तीनों ना एक ही कंपनी के ब्रांड्स हैं, ये शायद काफी कम लोग जानते होंगे। और ये काफी अलग तरीके से मार्केटिंग कर रहे हैं। और इनके फोन में आप देखोगे, आप में से काफी लोग कहते हैं कमेंट सेक्शन में कि Infinix Tecno अगर स्टॉक एंड्रॉइड, क्लीन एंड्रॉइड देने लग जाए तो भाई काफी कुछ हो सकता है, क्योंकि प्राइस वगैरह काफी सही दे देते हैं। लेकिन ये लोग नहीं देते क्लीन एंड्रॉइड, क्यों नहीं देते वो सब पे बात करने वाला हूँ। तो इनकी मार्केटिंग कहानी स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को स्पॉन्सर किया Gyan Therapy ने, जिसके चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज मिलती रहेंगी, और ये सबके लिए फ्री है बिना किसी कूपन कोड के। तो मैं बात कर रहा था Infinix, Tecno और आईटेल की। एक ब्रांड है, एक कंपनी है जिसका नाम है ट्रांजिएंट होल्डिंग्स। I hope मैंने सही नाम लिया हो, थोड़ा नाम मुश्किल है। ये लगभग 17 इयर्स ओल्ड कंपनी है, 17 साल पुरानी, 2006 में इसको फाउंड किया गया था। चाइना बेस्ड कंपनी है ये। तो ये तीनों ब्रांड इन्हीं के अंडर आते हैं, Infinix, Tecno, आईटेल। इनके बारे में क्या कमाल की चीज बताता हूँ, आपने सोचा भी नहीं होगा शायद। मुझे ये तो पता था ये मार्केट में मिलते हैं, पर ये वीडियो तैयार करते करते पता लगा कि जो Tecno है ये भाई 25 कंट्रीज में इसके स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं अलग अलग, इंक्लूडिंग इंडिया। इवन Tecno अपने आप को बार्सिलोना में भी ले जाके रिप्रेजेंट कर चुका है कि किस तरीके से वो लोग अपने स्मार्टफोन्स पे, इनोवेशन पे काम करते हैं। ये लोग बर्ड्स बनाते हैं, राउटर बनाते हैं, स्मार्ट वॉचेज है और लैपटॉप भी बनाते हैं। हालांकि इनका लैपटॉप वगैरह सभी चीजें जो मैंने बताई इंडिया में नहीं आता, ग्लोबल मार्केट में अलग अलग जगह अलग अलग चीजें मिलती हैं।
लेकिन बेचेंगे सारा कुछ जितना मैंने नाम लिया है, बस थोड़ा मेंटोस खा के। ये टारगेट करते हैं भाई मिडिल क्लास कंज्यूमर को, यानी कि बहुत ज्यादा हाई प्राइस हाई बजट के फोन नहीं बनाते। हालांकि अभी रिसेंट टाइम में इन्होंने भाई कुछ ज्यादा ही महंगे फोन भी बनाए हैं, जैसे Tecno फैंटम करके था ना, जिसके पीछे कैमरा आगे पीछे होता है, अभी जस्ट ही लॉन्च हुआ था थोड़े दिन पहले। Tecno का फोल्डिंग फोन सुना होगा आपने, तो यहाँ पर हाई रेंज के फोन भी इन्होंने दिए हैं। क्यों दिए हैं इस पर भी मैं अभी बात करने वाला हूँ। लेकिन बेसिकली इनकी जो मार्केट है जहाँ पे एक्चुअल लोग इसको बाय करते हैं, यूजर जो है वो मिडिल क्लास कंज्यूमर ही है। कोई ये पचास हजार, साठ हजार, अस्सी हजार का Tecno का फोन नहीं लेगा। इनफैक्ट बीस हजार से ऊपर अगर इनको बेचना हो मुश्किल हो जाएगा। और अगला इनका ब्रांड है Infinix, लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूंगा भाई आईटेल के बारे में। आईटेल के फोन आप ऑफलाइन शॉप पे जाना, जो बहुत बड़ी बड़ी शॉप है वहां नहीं, आसपास जो लोकल मार्केट में होती है ना शॉप, जो ऐसे दस हजार, बीस हजार, तीस हजार तक फोन ज्यादा बेचते हैं, और ऐसे शॉप आपको बिग सिटीज में भी मिल जाएंगे, स्मॉल सिटीज में मिल जाएंगे, विलेज में भी मिल जाएंगे, विलेज की जो मार्केट होगी मतलब। और मोस्टली आप देखोगे कमाल के रेट होंगे इनके, पांच हजार के फोन मिलेंगे, छह हजार के फोन मिलेंगे, चार हजार के फोन मिलेंगे। इनफैक्ट फीचर फोन भी बेचते हैं, कीपैड वाला बेसिकली। इनका एक वैसे टैबलेट भी आता है। ये सारी चीजें बेचते हैं। जैसे काफी लोग होते हैं, हर यूजर की अपनी एक नीड होती है, बजट होता है, और सबके लिए ओपन रिस्पेक्ट है। लेकिन जैसे बहुत से यूजर है जिनको नहीं पता भाई स्मार्टफोन एक्चुअल होता क्या है, क्या प्राइसिंग होनी चाहिए, हमें क्या चाहिए। बस उनका है कि भाई हमें फोन चाहिए जिसमें कैमरा हो, वीडियो कॉल चल रहा हो, यूट्यूब चल रहा हो, सब कुछ चल रहा हो, बैटरी वैटरी लिखा हो पाँच हज़ार एम एच, पाँच छः हज़ार रुपये मिल जाए तो क्या ही चाहिए, क्या ही बात बन जाएगी। उसे टारगेट करता है आईटेल। उसमें पुराना एंड्रॉइड वर्जन होगा, कभी इसमें अपडेट वगैरह नहीं आएंगे, उसके अंदर कोई पुराना सा प्रोसेसर दे देंगे, बहुत पुराना, जिसके बारे में जल्दी बताते भी नहीं है। अब ये सब कहानी सुन के आपको लगेगा कि ठीक है छोटा मोटा ब्रांड होगा, बजट नहीं होगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर ऋतिक रोशन की फोटो आती है, जाहिर सी बात है ऋतिक रोशन को प्रमोशन के लिए लिया होगा तभी तो फोटोज आ रही है, वरना एक्टर की फोटो ऐसे कोई नहीं दिखा सकता बिना पैसे। तो ये अच्छी मार्केटिंग कर लेते हैं, और क्योंकि इनके फोन को कोई टेस्ट करके रिव्यू वगैरह भी नहीं करता, क्योंकि ऑनलाइन लोग इसको लेंगे नहीं, और जहां इसको बिकना है वो बिक ही जा रहे हैं। इवन ये लोग भाई पावर बैंक वगैरह भी बनाते हैं, अलग अलग चीजें बनाते हैं, वेबसाइट पे मेंशन है। लेकिन मैंने पर्सनली फोन वगैरह बाय करके देखा है, बहुत जगह मिलता है। और फाइनली जो तीसरा ब्रांड है वो है Infinix. ये आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह देख लोगे। जहां पे आईटेल की मार्केटिंग या टारगेट खत्म होता है ना, जस्ट उससे ऊपर जाओ तो आपको Tecno और Infinix मिलने शुरू हो जाते हैं। और क्योंकि ये फोन में प्रॉपर डिटेल दी जाती है आपको, कौन सा प्रोसेसर है, कितना रैम है, क्या डिस्प्ले है, क्या एमएएच बैटरी है, सब कुछ, क्योंकि ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह बेचे जाते हैं। ब्रांड इनकी मार्केटिंग यहाँ भी करता है, और ऑनलाइन में बेचना है तो आपको स्पेसिफिकेशन सही से बताना पड़ता है। मोस्टली केस में पिछले एक दो साल में तो ऐसा हो गया है, आपको ही पता है, बीस हजार से नीचे बड़े मुश्किल से अच्छे फोन आ रहे हैं, और दस हजार से नीचे ब्रांड ने जैसे टारगेट करना बंद ही कर दिया है। एकदम बंद नहीं हुआ, आपको डिफरेंट ब्रांड में मिल जाएंगे फोन, लेकिन उतने ऑप्शन देखने को नहीं मिलते। वहां पे Infinix Tecno बेटर प्राइसिंग के साथ बेहतर ऑप्शन देने की कोशिश करते हैं और लोग बाय कर लेते हैं। क्योंकि सच्चाई यही है, हम लोग अपने चैनल पर चाहे एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा की वीडियो बनाए, चाहे फिर हम यहाँ पे आपको एक आठ हजार रुपए बजट फोन की वीडियो दें, हमारे इंडिया में मेजोरिटी ऑफ यूजर्स दस से पंद्रह हजार वाले बहुत ज्यादा है, बीस हजार से नीचे काफी है। और मैंने ऐसे यूजर भी देखे रियल लाइफ में इतने पुराने पुराने फोन हो जाते हैं, बट वो यूज कर रहे होते हैं। ये सारी मार्केट के लोग बहुत अच्छे से टारगेट कर लेते हैं। और Tecno Infinix बहुत मिलते जुलते हैं। Tecno में आता है एक्सओएस करके जो इनकी बेसिकली यूआई है, और Infinix में आता है हाई ओएस करके जो इनकी यूआई है। कस्टम स्किन है दोनों, दोनों काफी मिलते जुलते हैं। और जैसे मैंने दिखाया था ना शुरू में Tecno का लैपटॉप बट इंडिया में नहीं दिखा, वही लैपटॉप को करना क्या है, Infinix में बना के बेचना शुरू कर दो ना। तो यहाँ आपको Infinix के लैपटॉप मिल जाएंगे, Infinix की टीवी भी देखने को मिलती है। यानी कि एक बजट रेट में आपको ऑनलाइन में भी इनकी मार्केट देखने को मिलेगी, ऑफलाइन में भी देखने को मार्केट मिलेगी। और एक ऐसा मार्केट जहां पे प्रॉपर स्मार्टफोन अच्छे एक्सपीरियंस के साथ बनाना मुश्किल है, पांच छह हजार रुपए, उसके लिए आईटेल बना दिया इन्होंने। पूरा बजट सेगमेंट खाने की कोशिश। सिमिलर कहानी है बीबी के इलेक्ट्रॉनिक जो आपने सुना है, Oppo, Vivo, Realme, OnePlus. लेकिन बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में आपको पता है, लेकिन ट्रांजिएंट होल्डिंग्स के बारे में आपको नहीं पता होगा मेजोरिटी ऑफ लोगों को। तो ये भी भाई एक ही घर के हैं और ये सिर्फ इंडिया नहीं बहुत सारी कंट्रीज में मिलते हैं। बेसिकली ये लोग अफ्रीका, साउथ एशिया, इस बीच इनकी बड़ी मार्केट है और अच्छा खासा प्रॉफिट के साथ काम करते हैं। और मैंने कमेंट सेक्शन से थोड़ा सा एनालाइज किया है, मैं वैसे Infinix Tecno की वीडियो नॉर्मली नहीं देता, बट जब कभी दे देता हूँ ऐसे एक्सपीरियंस के लिए। आप लोग कमेंट करते हो ना भाई नया ब्रांड है सपोर्ट करिए, इनको भी मौका मिलेगा आगे जाने का। एक्चुअली इनको सपोर्ट की जरूरत नहीं है, एक्चुअली बहुत बड़े ब्रांड है, ये बस अभी हिट कर रहे हैं, नीचे नीचे के प्राइस में रहते हैं, नहीं तो ये भी पूरी मार्केटिंग में पूरा अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और अच्छा खासा पैसा कमाते भी हैं। बट डेफिनेटली इनको आप ओप्पो, वीवो, सैमसंग, एप्पल से कंपेयर मत करिए, बट ये ब्रांड उतने स्मॉल नहीं है जिनको इनकी बिहाइंड स्टोरी नहीं पता। तीनों को एक ही ब्रांड सर्विस प्रोवाइड करता है, वो है कार्ल केयर। तो ये थी भाई इनके पीछे की स्टोरी, Infinix, Tecno चाहे आईटेल। बस सवाल इनके साथ हमेशा वही उठता है सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस पे। जैसे आप में से काफी सारे लोग कहते हैं ना भाई ये लोग चाहे तो क्लीन एंड्रॉइड दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, बहुत आसान काम है उनके लिए। मैंने कुछ एक्सओएस बेस्ड फोन चलाए Infinix से, फीचर्स काफी सारे मिलते हैं जो क्लीन एंड्रॉइड नहीं दे सकता। और ये लोग स्पेशली जिस प्राइस रेंज को टारगेट करते हैं ना, ऐसे यूजर को मैक्सिमम फीचर्स चाहिए, जितने फीचर हो सके, चाहे वो यूज कम करे या ज्यादा करे, लेकिन फीचर्स मेजोरिटी ऑफ चाहिए। तो अगर ये क्लीन एंड्रॉइड देंगे तो वहां से अट्रैक्शन कम हो जाएगा यूजर का। दूसरा, खुद का प्रॉफिट कम हो जाएगा, क्योंकि अलग अलग ब्रांड के लोग एप्लीकेशन फोन के अंदर देते हैं जिसे ब्लोटवेयर कहा जाता है, उससे पैसा कमाते हैं। इनफैक्ट आपको एड आते हैं यूआई के अंदर, उससे पैसा कमाते हैं। और जिस रेंज को लोग टारगेट करते हैं ना, मेजोरिटी ऑफ यूजर्स को फर्क भी नहीं पड़ता कि इसके अंदर क्या है क्या नहीं है। हाँ, क्योंकि आप टेक वीडियोस देखते हो, आप में से काफी सारे लोग चाहते हैं कि हाँ भाई क्लीन एंड्रॉइड वगैरह आ जाए, लेकिन सब नहीं चाहते। और क्लीन एंड्रॉइड में भी देखो ना, मोटोरोला का फोन आया, बजट फोन में लोग खुद अभी देखो बैनर एड वगैरह देने लग गए हैं, वो अलग से डाल दिया ना मोटो हब वगैरह, तो ताकि प्रॉफिट ज्यादा कमाया जा सके। एक्चुअली फ्लैगशिप फोन में ब्रांड ज्यादा पैसे कमाता है, बजट फोन में ब्रांड कम पैसे कमाता है, तो वो इन तरीकों से ज्यादा पैसे कमा सकता है। और सॉफ्टवेयर पे सवाल भी उठते आए हैं, because एक बार ट्वेंटी ट्वेंटी की बात है, Tecno का फोन था जिसके अंदर प्री इंस्टॉल मेलवेयर पाया गया था, और वो क्या कर रही थी बैकग्राउंड में भाई एप्लीकेशन इंस्टॉल करवा रही थी, और इंस्टॉल तो करवा ही रहा था, साथ में कुछ सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विसेज थी वो एक्टिवेट कर देता था। तो ऐसे सॉफ्टवेयर के ब्राउजर में या कहीं पे आप अपना क्रेडिट कार्ड डिटेल या बैंकिंग रिलेटेड जब काम करते हैं और एकदम पर्सनल काम, वहां पे डाउट आने लग जाता है सिक्योरिटी से रिलेटेड। हालांकि बहुत सारे ब्रांड के साथ कुछ ना कुछ होता रहता है सिक्योरिटी से रिलेटेड, बट हाँ इनके सॉफ्टवेयर पे कहीं ना कहीं सवाल उठता है, बहुत ज्यादा टाइमली अपडेट भी नहीं आते। लेकिन जैसा मैंने कहा, क्योंकि इनकी मार्केटिंग ही ऐसी है, ये ऐसे यूजर को ज्यादा टारगेट करते हैं जिनको इन चीजों से फर्क थोड़ा कम पड़ता है, क्योंकि एट the end ऐसे यूजर जो ज्यादा पैसा नहीं इन्वेस्ट कर सकते, डेफिनेटली उनको कम पैसे में मैक्सिमम फीचर्स, मैक्सिमम हार्डवेयर चाहिए, जहां पे Infinix, Tecno और आईटेल टारगेट कर जाते हैं और एक अच्छी मार्केटिंग करके अच्छा प्रॉफिट भी कमा लेते हैं। और अब आपके मन में आएगा फिर ये लोग Tecno जैसे इतने महंगे फोन क्यों बना रहा है? ब्रांडिंग, उनको ही पता हमारा ये फोन बिल्कुल नहीं बिकने वाला। या फिर जैसे फोल्डिंग फोन बनाना, कहां आप सैमसंग का फोल्डिंग फोन सुनते हो, फिर आप सुनोगे Tecno का भी फोल्डिंग फोन आ गया, आपका माइंड एकदम से आएगा ना भाई Tecno भी फोल्डिंग फोन बना रहा है, ये कोई छोटा ब्रांड बिल्कुल नहीं है। फिर ऐसा फोन लेकर आ रहे, पीछे कैमरा आगे पीछे जा रहा है, तो सिंपल सी बात है ये लोग अपनी ब्रांडिंग चाहते हैं, मार्केट में इनके बारे में बात हो, या मे बी आने वाले टाइम में अगर लोग इसमें इंटरेस्ट दिखाएंगे तो ये महंगे फोन भी लाने लग जाएंगे, धीरे धीरे करके शिफ्ट कर सकते हैं ना हाई बजट में, तो ये हो सकता है। तो ये थी इनकी पूरी स्टोरी। डेफिनेटली ये बड़े ब्रांड्स के आगे देखेंगे तो इतने बड़े नहीं है, बट मार्केटिंग में और प्रॉफिट में अच्छा खासा काम करते हैं लोग। आपका क्या ओपिनियन इन ब्रांड्स के बारे में कमेंट बताइए, और हमारा जो स्पॉन्सर्ड है Gyan Therapy उसे सब्सक्राइब करके जाइए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।